Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए Dividend से मालामाल करने वाला स्टॉक। अब आप कहोगे यार Dividend से मालामाल करने वाला है यानी कि सरकारी कंपनी होगी कोई। डेफिनेटली आप अगर ये सोच रहे हो तो बिल्कुल सही सोच रहे हो। और इस स्टॉक ने, इस शेयर ने पिछले, मैं कहूँगा पिछले एक दो साल में जब से ये मार्केट में आया धमाल मचा के रख दिया, इतना Dividend बांट दिया है। और प्राइस देखोगे तो आपको हो गया यार इतने कम प्राइस में इतना Dividend बांट दे रहा है डेफिनेटली। और साथ के साथ बोनस भी इशू किया है। और जब ये आईपीओ आया था मार्केट में तो ऐसा लग रहा था बड़ा सस्ता शेयर है, और उसके बाद जो वैल्यू आप देखोगे इसकी, और उसके साथ साथ आज क्वार्टर फोर के नतीजे हैं उन पे भी फोकस करते हैं। टेक्निकल, फंडामेंटल, Dividend, बोनस, सारी बातों को जानते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। technical analysis अगर आपको सीखनी है और अपनी एक थीसिस बनानी है कि स्टॉक मार्केट में कब करें एंटर, कब करें एग्जिट, क्या किस तरीके से करें रिस्क को मैनेज, तो जाइए membership ज्वाइन कीजिए ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। कोई महंगी membership नहीं है ऐसी, बिल्कुल देखिए वो एक सीरियसनेस ऐड करने के लिए फिफ्टी नाइन रुपीज़ का membership रखा गया है मिनिमम वाला, ताकि सीरियस जो सीखना चाहते हैं वही ऐड कर पाए यहाँ पे। तो इसीलिए ये पूरी सीरीज बिल्कुल स्ट्रक्चर्ड वे में तैयार की कर रखी है कि अप ट्रेंड क्या है, डाउन ट्रेंड क्या है, ट्रेंड रिवर्सल कैसे आपको देखना है बारीकी से, ताकि आप अपनी सोच बना पाओ, कभी आपको टिप की जरूरत ना पड़े। अर्निंग से प्रायोरिटी में आप लर्निंग को रखो। चलिए अब बात करते हैं स्टॉक की, जिसके हम यहाँ पे देखेंगे डिटेल में। इस स्टॉक का नाम है राइट्स। अब आपको क्या राइट्स तो रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर वाला शेयर है, डेफिनेटली रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर छह करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, दो सौ अड़तीस, दो सौ चालीस का प्राइस। और अभी के टाइम पे देखोगे तो ना के भर का डेट, प्रॉफिट ग्रोथ ग्यारह बारह परसेंट, अठारह उन्नीस परसेंट की सेल्स ग्रोथ, Dividend चौंकाने वाला भी। अब Dividend चौंकाने वाला जरा देखिए, 2019 में इस टाइम पे इसने वन इस टू फोर का बोनस अनाउंस किया था, यानी कि हर चार शेयर पे एक शेयर का बोनस। ज्यादा टाइम हुआ नहीं है इसको मार्केट में आए हुए। और 2000, अब देखिए 2018 में दो रुपए से इसने Dividend की स्टार्टिंग करी थी, फिर साढ़े चार, पौने पाँच रुपए के आसपास Dividend दिया। 2019 का Dividend देखिए अब आप, चार रुपये, चार रुपये, छह रुपये, चार रुपये, और अभी फिर से Dividend डिक्लेयर कर दिया। अगर मैं खाली पिछले फाइनेंशियल ईयर की बात करूं तो छह और चार दस और छह रुपये का भी Dividend फिर डिक्लेयर किया, यानी कि सोलह रुपये एक फाइनेंशियल ईयर में Dividend डिक्लेयर करना। और पिछले फाइनेंशियल ईयर को अगर आप देखोगे तो आप देखोगे यार चार चार आठ और चार बारह तेरह रुपये का तब भी इसने Dividend डिक्लेयर कर दिया था। बहुत ही अच्छी बात है भाई, बहुत ही पॉजिटिव बात है। चार दस नहीं बल्कि ये दो रुपये ये भी जोड़ लीजिए अब आप, चार तीन तेरह और दो पंद्रह, चौदह पंद्रह रुपए का तब भी Dividend डिक्लेयर किया। मतलब Dividend से माला माल करता है, बोनस भी दिया हुआ है। राइट्स के शेयर की बात कर रहे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी रेवेन्यू को आप देख सकते हो किस तरीके से रेवेन्यू हजार करोड़, बारह सौ करोड़, thirteen hundred, fifteen hundred, two thousand, twenty six hundred, मतलब रेवेन्यू कितना ग्रोइंग वाला है। प्रॉफिटेबिलिटी तीन सौ करोड़ प्रॉफिट, अभी देखिए धीरे धीरे प्रॉफिटेबिलिटी में भी ग्रोथ आपको देखने को मिल रही है। अमेजिंग ग्रोथ है भाई, ये तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ है। अब ये तो पुरानी बातें होंगी, अब देखिए अभी का रिजल्ट देख सकते छह रुपए का Dividend डिक्लेयर किया। परसेंटेज में मत जाइए, कहीं कहेंगे आपको साठ परसेंट Dividend डिक्लेयर किया, परसेंटेज में मत जाइए, देखिए कितने रुपए का Dividend है, कितने रुपए का Share है, सीधे सीधे बेसिक से चलिए। और अब इस Dividend के साथ साथ देखिए, अब बात आती है कि Dividend जब भी डिक्लेयर होता है उसके रिकॉर्ड डेट कब है। देखिए रिकॉर्ड डेट अब अप्रूवल होगा शेयर होल्डर्स का, फिर जो एजीएम होगी एनुअल जनरल मीटिंग जिसको कहते हैं, तो वहां पे आपका रिकॉर्ड डेट डिक्लेयर हो जाएगा। और रिजल्ट देखते हैं, देखिए रिजल्ट के ऊपर फोकस करते हैं। राइट्स का जो रिजल्ट आया है आज की डेट में भी रिजल्ट आया है, ये कल की डेट में इसका असर देखने को मिलेगा मार्केट में। टोटल रेवेन्यू से अगर मैं स्टार्ट करूँ यहाँ पे, और सारे नंबर से करोड़ में है, और यहाँ पे टोटल रेवेन्यू कितना है इस बार का 614 करोड़ का। पिछले साल कितना था 790 करोड़ का। तो आपको दिख रहा होगा टोटल रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिल रही होगी पिछले साल के कंपैरिजन में। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे पिछले क्वार्टर में ये 660 करोड़ का था, तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में भी और पिछले साल के कंपैरिजन में भी रेवेन्यू में गिरावट आपको देखने को मिल रही है। लेकिन पूरे फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं तो 2200 करोड़ से रेवेन्यू बढ़ के 2700 करोड़ गया है, जो कि अच्छी बात दिख रही है। अब बात करते हैं यहाँ पे, ये तो हो गया रेवेन्यू। एक्सपेंसेस भी कंपनी के बड़े होंगे यहाँ पे, और उसके बाद हम देखेंगे, देखिए एक्सपेंसेस भी बड़े होंगे, तो एक्सपेंसेस बड़े नहीं इस बार घटे हैं, देख लीजिए बड़े नहीं बल्कि घटे हैं, जो कि एक अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। 422 करोड़ का एक्सपेंसेस यहाँ पे दिखाया गया है, कितना 422 करोड़ का एक्सपेंसेस, जो कि लास्ट ईयर 568 करोड़ का था। That is a positive thing. और ये देख लीजिए अब आप, अब आपको यार इसका मतलब तो प्रॉफिट में अच्छी बढ़त देखने को मिल रही होगी, तो उसको भी देखेंगे अभी प्रॉफिट में बढ़त है कि नहीं है। फिलहाल प्रॉफिटेबिलिटी की ओर चलता हूं तो मैं प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखता हूं यहाँ पे, तो जिस तरीके से सिचुएशन रिवेन्यू में बड़ी गिरावट थी तो उसकी वजह से मुझे लगता नहीं कि एक्सपेंसेस थोड़ा सा कम होने से प्रॉफिट में असर पड़ा होगा। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखिए 150 करोड़ का लास्ट ईयर था और इस बार 143 करोड़ का है, तो प्रॉफिटेबिलिटी ऑलमोस्ट सेम है, ज़्यादा गिरावट भी नहीं है और ज़्यादा बढ़ा भी नहीं है। तो एक्सपेंसेस में जो कॉस्ट सेविंग कर रखी है उसकी वजह से यहाँ पे प्रॉफिट पे ज़्यादा ड्रॉप जो देखने को नहीं मिला। लेकिन अगर ओवरऑल फाइनेंशियल ईयर की बात करते हैं तो 490 करोड़ से 490 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ के 633 करोड़ देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे एक अच्छी पॉजिटिविटी प्रॉफिट में देखने को मिल रही है अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर को फोकस किया जाए तो। अब बात आती है अर्निंग पर Share की। अब अर्निंग पर Share काफी इंपॉर्टेंट है भाई। Share का प्राइस आपने देखा 240 के आसपास ही है, लेकिन अर्निंग पर Share जो पिछले साल 5.81 था इस बार कितना हो गया 5.56। अगर पूरे साल की बात की जाए तो अर्निंग पर Share अठारह रुपए से बढ़ के चौबीस रुपया हो गया और 240 का प्राइस है और क्या कहते हैं चौबीस रुपए का अर्निंग पर Share पूरे साल का, तो अच्छा है। मुझे लगता है कि हाँ, हर क्या कहते हैं आपको दस रुपए पे एक रुपए कमा के दे रहा है, that is a good thing. अगर आप देखो तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है, हर सौ रुपए पे आपको दस रुपए कमा के दे रहा है और प्राइस के हिसाब से, करंट प्राइस के हिसाब से। और करंट प्राइस के अगर आप डिटेल देखो तो राइट्स का अगर मैं यहाँ पे देखूँ आज की डिटेल क्या कुछ यहाँ पे चल रहा है राइट्स की डिटेल, ये देखिए राइट्स लिमिटेड, राइट्स के लिमिटेड, और आज के कारोबार को भी देख लीजिए, राइट्स का तीन परसेंट की तेजी देखने को मिली, टू फोर्टी सिक्स के आसपास का प्राइस है इसका आज का, और ओवरऑल थर्टी सिक्स परसेंट की डिलीवरी देखने को मिली। अब एक नजर देखते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को। शेयर होल्डिंग पैटर्न को जब हम देखते हैं तो देखिए इसमें, इस शेयर में कुछ इस तरीके से है कि जो सरकार की हिस्सेदारी है वो तो सेवेंटी टू परसेंट की है। जब आईपीओ आया था तब तो सरकार की हिस्सेदारी मतलब दस परसेंट बेचा था सरकार ने, लेकिन उसके बाद दो बार ऑफर फॉर सेल आ चुका है, दो बार, और दस दस परसेंट सरकार और बेच चुकी है, और पब्लिक की यहाँ पे सत्ताईस परसेंट की हिस्सेदारी यहाँ पे हो चुकी है। अब पब्लिक की हिस्सेदारी जब आप देखोगे तो उसमें आता है हाँ भाई पब्लिक की हिस्सेदारी तो यह है कितनी कंपनीज ने यहाँ पे माल बेचा है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखते हैं कंपनी ने कितनी कंपनीज ने यहाँ पे माल बेचा। राइट्स, ये हमारे पास एसीसी लिमिटेड का है, राइट्स का ये रहा डिटेल हमारे पास देखिए। अब राइट्स लिमिटेड का अगर मैं देखूं म्यूचुअल फंड की बारह स्कीम्स ने यहाँ पे खूब सारे शेयर्स, एक करोड़ बाईस लाख शेयर्स उठा के रखे हुए हैं, यानी कि ऑलमोस्ट पांच परसेंट के आसपास की इनकी होल्डिंग है, जिसमें रिलायंस कैपिटल, एचडीएफसी ट्रस्टी, फिर हमारे पास आते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर, इनके पास भी तीन परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे है। एलआईसी के पास सात से आठ परसेंट की होल्डिंग है। जरा देखिए यहाँ पे retail investor seventy three thousand retail investor ने एक करोड़ शेयर्स खरीद के रखा हुआ है, यानी कि चार परसेंट होल्डिंग जो है वो रिटेल निवेशकों के पास भी यहाँ पे है। और कुछ बड़े निवेशक हैं जो दो लाख से ज्यादा लगाते हैं वो भी हैं। देखिए पैंतालीस ऐसे बड़े निवेशक हैं जिन्होंने दो लाख से ज्यादा पैसा यहाँ पे लगा रखा, छब्बीस लाख शेयर्स उनके पास भी हैं। अब ये तो हमने देखी इसकी फंडामेंटल डिटेल्स, अब थोड़ा सा टेक्निकल डिटेल पे फोकस करते हैं। ये स्टॉक मार्केट में आया था जुलाई दो हज़ार अठारह, यानी कि आपसे दो साल पहले, और दो साल पहले जब मार्केट में आया था तब इसका प्राइस देखिए, क्योंकि बोनस वोनस दे चुका है, प्राइस सारा एडजस्ट हो चुका है, तो उसके हिसाब से अगर एडजस्टेड प्राइस देखा जाए तो एक सौ पचास, एक सौ पचपन के लेवल पे मार्केट में आया था। तेजी देखने को मिली थी, करेक्शन, तेजी देखिए बिल्कुल, और ये फिर से उन्हीं लेवल पे आ गया था। लेकिन ये करेक्शन जो यहाँ से लेके ये करेक्शन चली थी, इसके रिजोल्यूशन का इंपॉर्टेंट पार्ट था, और ये रिजोल्यूशन हुआ दो सौ दस के आसपास। और उसके बाद देख सकते हो आप तेजी करेक्शन, तेजी करेक्शन के चक्कर में इसने तीन सौ तीस तक का हाई टच किया है। और अभी जब आ, इसका ऑफर फॉर सेल फिर से आया था तो दो सौ अस्सी, दो सौ सत्तर के आसपास का प्राइस रखा हुआ था और सरकार ने अपने फिर से माल बेचा था। करेक्शन अभी डिप हुआ तो फिर से ये स्टॉक एक सौ नब्बे के लेवल पे आ गया। एक सौ नब्बे के लेवल पे आके बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे देखिए बाइंग प्रेशर बहुत क्रिएट हुआ यहाँ पे, और उसके बाद शेयर में तेजी भी देखने को मिली। अब मैं चलता हूँ आपको वीकली चार्ट में ले जाने की कोशिश करता हूँ और समझाने की कोशिश करता हूँ। वीकली चार्ट को जब भी आप किसी भी स्टॉक को देखते हो गिरता है और वहां से तेजी से भागता है तो एक करेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। देखिए मैं इसको पूरा का पूरा अगर देखूं तो करेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है। ये दो सौ अस्सी तक भाग गया था और इतना तेजी से भागना वो भी एक हफ्ते में सस्टेन करना बहुत मुश्किल काम होती है। देखिए फिर ये करेक्शन आया और आप देख सकते हो आप, आप इस करेक्शन के बाद आपके पास एक हायर लो बन के तैयार है और धीरे धीरे अब पॉजिटिविटी आ रही है और ये करेक्शन रिजॉल्व होने का नाम ले रहा है। और मुझे लगता है कि हाँ दो सौ पचास, दो सौ साठ का ये लेवल पार होगा तो आपको करेक्शन का रिजॉल्यूशन दिखेगा। साथ में ये लाइन जो है ये जो है पॉजिटिविटी की ओर आ जाएगी और ये आपको बुलिश क्रॉस में कन्वर्ट होता हुआ दिखेगा वीकली का चार्ट। तो अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। फिलहाल ये अभी करेक्शन जो है रिजॉल्व कंप्लीटली नहीं हुआ है, इसको थोड़ा सा मुझे लगता है टाइम लगेगा रिजॉल्व होने में दो सौ पचास का ये लेवल है, काफी इंपॉर्टेंट लेवल। इस लेवल को पार करती है आप देखोगे कि डेली के टाइम फ्रेम पे भी आपको यहाँ पे पॉजिटिव क्रॉस देखने को मिलेगा। Dividend भी अच्छा छह रुपए का Dividend भी डिक्लेयर किया कंपनी ने इस बार। तो देखते हैं क्या कुछ सिचुएशन बनती है। फिलहाल आप देखिए कि करेक्शन जो थी दो सौ अस्सी के लेवल से ये करेक्शन आई थी, जिसने ज्यादा नीचे नहीं दो सौ बीस का लो बनाया, और आपके पास जब ये दो सौ पचास के आसपास ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो आपके पास दो सौ बीस का स्टॉप लॉस भी रेडी होगा। चलिए अपडेट था यहाँ पे राइट्स लिमिटेड के बारे में, हमने डिटेल में बात करी, साथ में रिजल्ट देखा, बाकी Dividend बोनस से रिलेटेड चीजें देखी और वाइंड अप करता हूँ। वीडियो को Share जरूर कीजिए, आप लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करते जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। And thank you, thank you for watching the video.